Black Adam movie finally theatres में आ चुकी है, जो DC फैंस के लिए मच अवेटेड थी ही, लेकिन मार्वल के कट्टर फैंस भी इस मूवी को देखना चाहते थे, only because The Rock. And ये आशा लगाए कि इसमें सुपरमैन का कैमियो भी देखने को मिले। तो आइए बात करते हैं कैसे है ये मूवी। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, फिल्म की लेंथ है सिर्फ दो घंटे, यानी ज्यादा लंबी नहीं बोल सकते। और मैंने ये फिल्म Hindi Dubbed वर्जन में देखी, टू डी में, क्योंकि शायद थ्री डी में ये मूवी रिलीज ही नहीं हुई है और जरूरत भी नहीं है वैसे तो। बट इस फिल्म को लेकर जो मेरा फर्स्ट रिएक्शन निकल कर आता है वो ये है कि ये मूवी वन टाइम वॉच तो जरूर है, बट ये DC की बेस्ट मूवी तो बिल्कुल भी नहीं है। अब मेरे इस रिएक्शन से आपको लग रहा होगा कि ये मूवी खराब है। नहीं, खराब तो बिल्कुल भी नहीं है। मूवी देखो, एंटरटेनमेंट पक्का है। पॉजिटिव्स की बात करें तो इस मूवी के विजुअल्स, इसमें दिखाए गए फाइट सीन्स, इसके जोक्स, इस फिल्म के साइड कैरेक्टर्स परफेक्ट है। स्पेशली जो Justice Society के सारे Superhero है, उसमें तो पक्का आपको कहीं ना कहीं मार्वल की याद आएगी, चाहे वो डॉक्टर फेट हो जिसको देखकर आपको डॉक्टर स्ट्रेंज की याद आएगी, और एटम, उसे देखकर एंटमैन एंड शायद डेडपूल की भी याद आ जाए। एंड वो पर्टिकुलर एक ऐसा कैरेक्टर था जो मुझे ज्यादा पसंद आया, स्पेशली उसकी powers and abilities and of course jokes भी, क्योंकि उसे एक लर्निंग प्रोसेस में दिखाया गया है, जैसे कोई इंटर्न होता है। इवन हॉकमैन और Black Adam के बीच में जो नोकझोंक चलती रहती है उसे बहुत अच्छे से संभाला गया है। नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो जैसा कैरेक्टर है Black Adam का, I mean comic books में वगैरह, तो वो एक ब्रूटल एंटी हीरो टाइप बंदा है, बट यहाँ वो ब्रूटैलिटी मुझे नहीं दिखाई दी। I mean जिस तरीके से वो लोगों को मार रहा है या तबाही मचा रहा है, वो बस एक्शन सीक्वेंस का एक पार्ट लगता है, ब्रूटल नहीं। वो रियल ब्रूटैलिटी अगर दिखाते, यानी खून खराबा वगैरह, तो इस कैरेक्टर को देखने में और ज्यादा मजा आता। बट कहीं ना कहीं पीजी थर्टीन करने के चक्कर में रियल Black Adam सामने नहीं आ पाया। यानी पर्टिकुलरली अगर आप दस साल के भी हो तो भी ये मूवी देख सकते हो। ये पॉजिटिव पॉइंट था क्या? इस मूवी के बहुत सारे सीन्स ऐसे हैं, अगर आप Superhero Movie लवर्स हो और ढेर सारी ऐसी मूवीज देख रखी है तो आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी सीन में ऐसा जरूर लगेगा कि यार ये सीन तो देखा देखा लग रहा है। और सबसे बड़ा वीक या निगेटिव पॉइंट है इस फिल्म के कैरेक्टर्स या स्टोरी लाइन के साथ कनेक्टिविटी, जहां पर यह मूवी थोड़ा पीछे है। स्टोरी लाइन स्टार्ट होती है, स्टार्टिंग में समझ में आता भी है, बट इनके कैरेक्टर्स को प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं दिया जाता। मतलब कोई फिल्म में जब तक फाइट सीक्वेंस या कोई स्पेशल विजुअल ट्रीट वाला सीक्वेंस चल रहा है तब तक सब कुछ अच्छा लगता है, बाकी मूवी में बस ऐसा लगता है कि मूवी देखने आया हूं, देखते हैं चले जाते हैं। एक और निगेटिव पॉइंट है इसका कि ये काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल बन जाती है। फर्स्ट हाफ के बाद ही आप जान जाओगे कि आगे क्या होने वाला है। एक्शंस छोड़कर जितना भी ड्रामा इस फिल्म में देखने को मिलेगा वो थोड़ा स्लो फील हो सकता है। वैसे मैंने ये भी नोटिस किया कि इसके बैक स्टोरी को ओरिजिन से थोड़ा हटकर दिखाया गया है, जिससे Black Adam एक ब्रूटल एंटी हीरो के जगह बस एक एंटी हीरो बनकर सामने आता है। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो अगर आपको Superhero स्टफ, मारधाड़, एक्शन सीक्वेंसेस भर भर के पसंद है तो हाँ, डेफिनेटली ये मूवी एंजॉयबल जरूर है। बस ज्यादा उम्मीदें लगाओगे तो शायद निराशा हाथ लग सकती है। अब क्योंकि मैंने ये मूवी Hindi Dubbed में देखी तो इसकी जो Hindi Dubbed है वो काफी अच्छी है, बट जो डायलॉग्स लिखे गए हैं वो काफी ज्यादा उर्दू की तरफ झुकते हुए नजर आते हैं। मतलब कुछ एक वर्ड्स थे इसमें जो इंग्लिश में ही रखते तो ज्यादा मजा आता। बाकी ओवरऑल देखते हुए मैं दूंगा इस मूवी को three out of five stars. And हाँ, मिड क्रेडिट वैसे तो लीक हो चुका है, बट नहीं देखा तो जस्ट वेट फॉर इट, तालियां मारोगे आप। एंड इसमें कोई एंड क्रेडिट सीन नहीं है। बाकी अगर आपने मूवी देखी है तो मुझे जरूर बताना कि मूवी कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।